नगर निकाय चुनाव को लेकर हाईकोर्ट का फैसला आ गया है। हाईकोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि आरक्षण की वर्तमान व्यवस्था जो चुनाव में की गई थी वह स्वीकार्य नहीं होगी और अब राज्य निर्वाचन आयोग को नई तिथियाँ जारी करनी होगी और नई आरक्षण की व्यवस्था भी उसमें रखनी होगी जिसके तहत चुनाव होंगे। अब जबकि नए आरक्षण से चुनाव होना है तो यह तय माना जा रहा है कि बक्सर समेत कई जिलों में अब अनारक्षित उम्मीदवार विभिन्न पदों के प्रत्याशी होंगे। ऐसे में बक्सर में बड़ी समस्या यह आ गई है कि बक्सर में अब कितने मुख्य पार्षद, कितने उप मुख्य पार्षद और कितने वार्ड पार्षद प्रत्याशी होंगे। चर्चा तो यह भी चल रही है कि अब मुख्य पार्षद के जहाँ पंद्रह उम्मीदवार थे, अब उम्मीदवारों की संख्या बढ़कर पचपन भी हो सकती है। ठीक उसी तरह उप मुख्य पार्षद और वार्ड पार्षद की संख्या भी बढ़ सकती है। फिलहाल जो हाईकोर्ट का आदेश है वो मानना अनिवार्य है और उस आदेश के तहत अभी चुनाव 10 तारीख को मतदान जो होना है प्रथम चरण का वो नहीं होगा। द्वितीय चरण का 20 अक्टूबर को मतदान होना था वह भी नहीं होगा। नई तिथियाँ जारी करेगा निर्वाचन आयोग। बता दें कि इसके पहले 29 सितंबर को हाईकोर्ट ने इस संदर्भ में सुनवाई की थी, जिसमें याचिका दायर की गई थी और कहा गया था कि निर्वाचन के दौरान आरक्षण की जो प्रक्रिया है वह गलत है। उस पर हाईकोर्ट में सुनवाई हुई थी। न्यायालय ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। न्यायालय ने यह कहा था कि जल्द ही इस संदर्भ में फैसला सुनाया जाएगा। हालाँकि यह माना जा रहा था कि 10 अक्टूबर को जब न्यायालय खुलेगा तब फैसला सुनाया जाएगा, लेकिन 10 अक्टूबर को चूँकि मतदान होना है, ऐसे में बहुत संशय की स्थिति थी। इसी बीच दुर्गा पूजा की छुट्टी के बीच में ही हाईकोर्ट का फैसला आ गया और फैसले में साफ तौर पर कहा गया है कि आरक्षण की यह व्यवस्था नहीं मानी जाएगी और राज्य निर्वाचन आयोग को नई तिथियाँ और नए आरक्षण के पैटर्न पर ही चुनाव कराना होगा। यदि इसी आरक्षण पैटर्न पर चुनाव कराना चाहती है राज्य निर्वाचन आयोग तो उसे हाई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्धारित है ट्रिपल टेस्ट की प्रक्रिया उससे गुजरना होगा और उसके बाद जो है आरक्षण की व्यवस्था लागू करके चुनाव संपन्न कराना होगा। बहरहाल हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद निश्चित रूप से कई प्रत्याशियों की धड़कनें बढ़ गई हैं और कई प्रत्याशियों ने तो चुनाव प्रचार अपना जो है बंद भी करा दिया है। फिलहाल माता दुर्गा का दिन है आज और नवरात्रि की नौवीं तिथि है। ऐसे में प्रत्याशियों के चुनाव का जो प्रचार का जो शोर था वो थम गया है और केवल बक्सर में भक्ति गीत ही बज रहे हैं और अब सब बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि राज्य निर्वाचन आयोग कब नई तिथियां घोषित करता है। बक्सर से चंद्रकांत निराला।